चैनल को लाइक करे और सस्क्राइब करे नगरिये क्षेत्र के आवास्तोला निवासी पच्पन वर्षिय जग्गू पिता नंदु रावते का आज सुभा वैनकंगा नदी के बजरंग घाट में शव दिखाई दिया बताया जाता है कि गत पांच नवंबर से लापता थे परिजनों ने कोतवाली थाना में उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्स कराई थी 6 नवंबर को सुभा बजरंग घाट में लापता जग्गू रावते का शव दिखाई दिया संभावना लग रही है कि नहाते समय गहरे पानी में चले जाने से डुगने से उनकी मौत हुई है जग्गू रावते हैं यह को रहते हैं मौत है बड़ा जग्गू रावते हैं चा नामें का जानकरी लगी थी यह लाट को इनके लड़के लोगाय वापती अनका जंदे से जब पूछे चे बजे कि पापा दीखे क्या गर कि अनका नाती था घर में तो अनका नाती घर में है और दीखे नहीं पिर वो घर गय उसके बाद माय गया साड़े साथ बजे तो आगा पता चला कि नहीं आय करक अधर डाट जो जे कर बाड़ जये जलूंगे पिर नहीं जलुट कि अट एक रही से चाहते पूंझमें नहीं आपके जूंधाने कि अनका निकले नुख इस वाड़ी में कॉस्तों समझ में आए उक और प्ल गाड़ी थी प्लेश्कान अनलिश और जोंग रिखे उसको देखके लगा जब यहां है नहाने वाले नहीं नहीं आवाद जिये कि यहां कुई दूबाए करके अच्छा तो ब्राभी बॉडी निकालेंगे क्या करते थे यह पहले तो अपना बैल गाड़ी चलाती थे उसके बाद काम छोड़के उसके लड़किन उपने समारे जो तो ड्रावर है तो यह था भूपाल में सबके साधी हुई जाओ क्या नाम आपका रग्गु रावते हैं पिता नंदु रावते जाती कुनभी अंटावन बर्स के हैं नर्वदनाकर वाला घाट के एक अपनी घर से बिना बताय निकले थे तो इनके परिजानों ने थान पता साजी करें कुछ नाने वाले लोग आए तो बेंगंगा अपना बजन जो घाट है वहां पर इनको एक बाड़ी डेड़ बाड़ी नदी में दिखी तो फिर जब इन लोगों जाकर तस्दीक किये तो यह जो है जग्गु रावते की वाड़ी कैसी क्या गटने लग रही तो प्रतम दस्टेया तो यह पानी में नाने घगया होगा और गहरे पानी में जाने से इसकी मत्ति हुई है और इनके परिजनों में पता है कोई सक्संदे नहीं है और अभी जान जारी है बरिश नदीकारियों को बताये गया है आपको सुब नम यह एसा ही राजू सिंग द आपको सुब यह जो आपको सुब अबाद कर दो कोई से लाजू से वगया है।